सस्ते प्राइस के कारण निरमा फेल हो गया। 1969 में जब इंडियंस की इनकम लेवल बहुत कम थी, तब करसन भाई पटेल ने निरमा को इतने सस्ते प्राइस में लॉन्च किया कि वो कुछ ही टाइम पे बहुत सक्सेसफुल हो गया और 1988 तक निरमा ने 60 परसेंट मार्केट शेयर कैप्चर कर लिया। लेकिन 2000s में जब इंडियंस की इनकम लेवल बढ़ने लगी, तब भी निरमा ने प्राइस इंक्रीज नहीं किया और कई कस्टमर्स निरमा को उसके कम प्राइस के कारण इंफीरियर ब्रांड मानने लगे और प्रीमियम ऑल्टरनेटिव जैसे सर्फ एक्सेल पे शिफ्ट हो गए। लेकिन ये तो केवल शुरुआत थी। निरमा के पास अभी भी ऐसे कस्टमर्स थे जिनके लिए केवल सस्ता प्राइस मैटर करता था। लेकिन फिर एंट्री होती है घड़ी डिटर्जेंट की। घड़ी का प्राइस निरमा से भी सस्ता था, जिसके कारण निरमा के प्राइस कॉन्शियस कस्टमर्स भी घड़ी की तरफ़ शिफ्ट हो गए। और आज के दिन निरमा का मार्केट शेयर 10 परसेंट भी नहीं है।